सुबह मम्मी उठाती आवास लगा के स्कूल के लिए देर नहीं हो रही उस छंडी हवा में बसका इंतजार करते और खुद से ही पूछते आज ज्यादे ही ठंड नहीं हो रही कॉरिडोर में शोर मचाते हुए टीचर से छुपना छुपाना किसी आदे हधूरे प्रोजेक्ट वर्क को चलती क्लास में पूरा करते जाना बलेजर डाल के सर पे किसी के बे मतलब भी उसकी कुटाई हो जाती थी वो सीन भी किसी मूवी से कम नहीं होता था जब स्कूल में किसी की लड़ाई हो जाती थी हम सारे दोस तब एक परिवार से हुआ करते थे स्कूल जाने का मतलब दोस्तों से मिलना ही तो था बे तो किसी बातों पे भी बे हिसाब हसते थे हम जिसको आज याद करके हसते हैं वो स्कूल ही तो था एक-एक करके गौसिप सुनना और सुनाना वो सुलजी हुई सी जिन्दगी बेफिक्री से जीते थे हम एक बार फिर से उस ग्रौण में पढ़ती धूप सेखनी है अच्छे थैयार वो दिन भी जब स्कूल में थे हम याद है वो स्कूल का आखरी ओफिशिल दिन जब आखरी बार हुँ स्कूल में अज़ा स्टूडेंट गए थे आखरी बार अपनी क्लास में बैठे आखरी बार टीचर को लेक्चर देते सुन रहे थे उस वक्त पता थोड़ी ना था कि ये दिन भी इतने याद आएंगे अपनी कैंटीन की समोसे का टेस्ट हम किसी और जगा धोंडी नहीं पाएंगे लंच में की हुई छीना जप्ती भी उन खास पलों में से एक होगी टीचर्स के ताने और डांट भी क्या पता था इन यादों के लिए एक भेट होगी वाश्रूम भी दोस सारे ग्रुप में जाया करते थे वहीं से फिर बंक मारने का प्लैन बनाया करते थे अपनी डेस्क को किसी और के बैक से साफ करने में सुकून मिलता था क्लास के टाइम कॉपी पे लिख लिख कर बाते करना फन लगता था आज भी कोई पूछता है ना कि स्कूल याद आता है गया मैं क्याता हूं नहीं पर वहाँ के लोग याद आते बिल्कुल वैसा ही रिष्टा अब तो उन सबसे रहा नहीं पर जिन से रह गया ना वो जिन्दगी भर के लिए अपने हो जाते हैं